वेलकम टू ऑल, स्वागत आप सभी का R S sir YouTube channel पे और हम आ चुके हैं अभी लाइव। जय हिंद, नमस्ते, welcome, good morning, how's the जोश। एक और सिलेक्शन बैच की धमाकेदार क्लास, लास्ट टॉपिक बोलना चाहूँगा, dual nature of light part one. प्रकाश की द्वैत प्रकृति, बहुत अच्छे अच्छे थ्योरी के न्यूमेरिकल बहुत ही कम, थ्योरी के बेसिक क्वेश्चन यहाँ से आते हैं और वो हम आज की क्लास में कंप्लीट करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो जो मेरी आर्मी क्लास में पहुंच चुकी है, जो मतलब सर के आने से पहले क्लास में पहुंच जाए, डेडिकेशन नेक्स्ट लेवल पे बच्चे का सैल्यूट मेरे एंड से आप सभी को बेटा। एक बार हाउस द जोश का रिप्लाई कर दीजिए जय हिंद के साथ में कमेंट बॉक्स में, और बैक टू बैक फायर करते हैं। मैं क्लास को इंट्रोड्यूस करता हूं और एक बार आप क्लास को शेयर जरूर कर दें, क्योंकि हमारी आर्मी हमारी टीम के साथ है, आर्मी है तो टीम है, टीम है तो आर्मी है। बोला हम दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, दोनों को सपोर्ट करना होगा और उसके लिए आपको क्लास को मैक्सिमम स्टूडेंट तक शेयर करना होगा और यही शेयर करके जो सपोर्ट आपका है वही हमें मोटिवेट करेगा। चलो तो सबसे पहले यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ लेक्चर नंबर 139 आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे बेटा, ये आपका सिलेक्शन बैच का लेक्चर नंबर 139 है, ये आपकी क्लास की टाइमिंग है और ये ड्यूल नेचर ऑफ लाइट का पार्ट वन है। उम्मीद करता हूं कि ये चैप्टर दो लेक्चर में फिनिश हो जाएगा। उसके बाद का क्या प्लान है वो हम डिस्कस करेंगे आपके साथ। पहले देखिए इसको कंप्लीट करते हैं। तो क्लास को मैं इंट्रोड्यूस करता हूं, आगे बढ़ता हूं। ये हमारी टीम, टीम आर एस जो लगातार आपके लिए मेहनत कर रही है, कंधे से कंधा मिला के चल रही है। टीम आर एस का हर घर से वो वॉरियर अपना, यही सपना हमारा है, यही सपना आपका है और उसी सपने को हकीकत में बदलने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। अगर आप मुझे अनअकैडमी पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो अनअकैडमी का लर्निंग ऐप आपको डाउनलोड करना होगा, ओपन करना होगा। उसके बाद में आप मेरा ये प्रोफाइल सर्च कर सकते हैं। इस प्रोफाइल पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और हमारी इस आर्मी को ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारी आर्मी है, ये हमारी सेना है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी इस फ्री स्पेशल क्लासेज अनअकैडमी पे जो आप ज्वाइन कर सकते हैं, सुबह आठ बजे, शाम को साढ़े आठ बजे। सुबह टॉप थ्री थाउजेंड होता है, शाम को रिवीजन क्लास होती है। रिवीजन सीरीज चल रहा है, रिवीजन स्टार्ट कर दिया हमने, ठीक है। और ये हमारे प्लस की क्लासेज है बारह से एक, तीन से चार, और एक मेरी और क्लास स्टार्ट होगी बेटा छः से सात पे, जो टॉपिक वाइज आपका प्रैक्टिस क्लास है।
ठीक है, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस क्लास है, जो भी बच्चा अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना चाहता है उस क्लास के लिए वो ये कैटेगरी सेलेक्ट करें, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करिए, उसके बाद में थ्री मंथ, सिक्स मंथ या ट्वेल्व मंथ सेलेक्ट करें, आप हमारा कोड यूज कर सकते हैं R S R live. Then यहाँ पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा जो यहाँ पर आप ऊपर देख रहे होंगे, और उसी प्राइस रेंज में बाकी सारे सब्जेक्ट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। आगे बढ़ता हूँ, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है बेटा, ज़रूर से ज्वाइन करिएगा क्योंकि हमारी सभी क्लासेज की जो अपडेट है वो आपको यहीं पर मिलती है, और यहाँ पर आपको तुरंत अपडेट दे दिया जाता है, तुरंत आपको लिंक दे दिया जाता है क्लास के रिगार्डिंग क्या होने वाला है धमाका। आज का धमाका स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले एंट्री होती है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की। जरा तैयार हो जाओ मेरे सिरो कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए। ध्यान दीजिए, मेरी बात को ध्यान से समझिए। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है? जब किसी धातु की सतह पे, जब किसी धातु की सतह पे, किसी मेटल की सरफेस पे अगर लाइट आता है, यानी इंसिडेंट लाइट की बात कर रहा हूं मैं, आपतित प्रकाश की बात कर रहा हूं, तो जब किसी धातु की सतह पे सूर्य का प्रकाश गिरता है और उस सूर्य के प्रकाश से जो सनलाइट है, उस सनलाइट की वजह से उस फ्री, उस सरफेस से फ्री इलेक्ट्रॉन से ऊर्जा लेके अगर वहां से इमिट हो जाएं, वहां से ऊर्जा लेके भाग जाएं, और आपको पता है जब भी इलेक्ट्रॉन भागता है, मोशन करता है, तो सर्किट में क्या फ्लो करता है? करंट फ्लो करता है। तो इस प्रकार जब इलेक्ट्रॉन भागेगा, जब इलेक्ट्रॉन मोशन करेगा, तो सर्किट में करंट फ्लो होगा। इस पूरे इफेक्ट को हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं, और जो करंट फ्लो हो रहा है उसे फोटो इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं, प्रकाश विद्युत धारा। तो इस कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा बेसिक से समझने के लिए मैं आपको एक छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को इंक्लूड करूंगा स्टेप टू स्टेप कि ये कंडीशंस कब होगी, इसमें वर्क फंक्शन क्या होता है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी दहलीय आवृत्ति क्या होता है, कार्य फलन क्या होता है, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ क्या होता है, और मैं आपको क्लास में क्लियर करने के बाद में, याद करवाने के बाद में आगे बढ़ूंगा। लेकिन एक प्रॉमिस आपको मेरे साथ करना होगा, दिल पे हाथ रख के बोलना कमेंट बॉक्स में। जब मैं समझा रहा हूं तो पूरा फोकस क्लास में होगा आपका, ताकि आप कमेंट में ये ना लिखो कि सर प्लीज रिपीट, क्योंकि पूरा फोकस करोगे तो मैं गारंटी के साथ दावा कर सकता हूं आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा हंड्रेड परसेंट। तो रेडी है बेटा सारे के सारे बच्चे?
क्लियर है? चलो जी, तो थोड़ा सा फील करते हैं जो मैंने डेफिनेशन दिया, जो मैंने कॉन्सेप्ट दिया, उस कॉन्सेप्ट को। बेटा ये कोई मेटल है, फील करना, प्रैक्टिकली बताऊंगा ताकि आपको याद हो जाए। ये कोई मेटल है और इसकी सतह पे लाइट आता है, प्रकाश आता है, प्रकाश आ रहा है इस सतह पे, प्रकाश आके इस सतह पे गिरता है और इस सतह में बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं। बहुत सारे क्या हैं बेटा? फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स, पहली बात तो जो प्रकाश आता है उसमें कौन आता है बेटा? फोटोन। कुछ याद आया बेटा? जो लाइट आता है उसमें जो एनर्जी होती है वो फोटोन के रूप में होती है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को सतह से बाहर निकलने के लिए, इलेक्ट्रॉन बंधा हुआ है न्यूक्लियस के साथ में, वो भाग नहीं सकता बाहर क्योंकि न्यूक्लियस ने उसको जकड़ के रखा है। नाभिक में प्रोटॉन है, धनावेश, और इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है, लेकिन उस धनावेश ने न्यूट्रॉन को बांध के रखा है। लेकिन अगर न्यूट्रॉन को नहीं, सॉरी, इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन को बांध के रखा है, लेकिन अगर उस इलेक्ट्रॉन को बाहर से एक्स्ट्रा एनर्जी दे दी जाए, बाहर से अतिरिक्त ऊर्जा दे दी जाए, तो वो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा। तो ये जो बाहर से एनर्जी आ रही है फोटॉन्स के रूप में, ये एनर्जी फोटोन इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर होती है और जो इलेक्ट्रॉन ये ऊर्जा लेके वहां से फ्री हो जाते हैं, स्वतंत्र हो जाते हैं, जब ये गति करते हैं, जब ये इलेक्ट्रॉन मोशन करते हैं, जब ये इलेक्ट्रॉन गति करते हैं, प्रवाहित होते हैं, फ्लो करते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पे, तो उस सर्किट में क्या फ्लो करता है? करंट फ्लो करता है। क्या फ्लो करता है बेटा? करंट फ्लो करता है, यानी धारा प्रवाहित होती है। तो इस कंप्लीट प्रोसेस को हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं और इस करंट को फोटो इलेक्ट्रिक करंट कह देंगे। लेकिन बच्चे के दिमाग में तुरंत एक सवाल आएगा, बोला क्या सर कोई सा भी प्रकाश डाल दो, कोई सा भी लाइट डाल दो आप इस पे, कोई सा भी लाइट डाल दो इस पे, और लाइट डालने से क्या इलेक्ट्रॉन भाग जाएंगे? नहीं भैया, कोई सा लाइट डालने से काम नहीं चलेगा। एक विशेष प्रकार का लाइट जिसका फ्रीक्वेंसी, जिसकी आवृत्ति दहली आवृत्ति हो, फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हो। अगर आने वाले प्रकाश की आवृत्ति दहली आवृत्ति यानी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी या उससे ज्यादा है तो वहां से तुरंत इलेक्ट्रॉनों का इमिशंस हो जाएगा, उत्सर्जन हो जाएगा। अगर आने वाले लाइट की फ्रीक्वेंसी।
अगर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम हुआ तो यहाँ से किसी भी इलेक्ट्रॉन का इमिशंस नहीं होगा। किसी भी आवृत्ति का प्रकाश अगर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम पे आ रहा है, देखो ये फ्रीक्वेंसी आने वाले की है और ये आपकी दहली आवृत्ति है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, अगर ये उससे कम है तो कभी भी वहाँ से इलेक्ट्रॉन का इमिशंस नहीं होगा और ये इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। अभी मैं इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, ज्यादा बात दिल पे मत ले लेना कि लेट ज्वाइन किया हो और कोई दिक्कत आपको आ रही हो तो आप टेंशन में आ जाओ, टेंशन कतई नहीं लेनी है। अगर आप एक बार चाहो तो एक बार एग्री कमेंट में कर दो, तो एक बार फटाफट मैं एक मिनट में पूरा समरी कर दूं इसका, क्योंकि बहुत सारे बच्चे लेट जुड़े हैं। तो क्या बताया मैंने, कैसे बताया, एक बार फटाफट एग्री कर दो तो मैं एक बार इसका समरी कर दूं फटाफट से कमेंट बॉक्स में, अगर तुम एग्री कर दो तो। एग्रीमेंट आ रहा है, ओके सर, ओके, चलो फटाफट एक बार आ जाओ फिर से स्क्रीन पे पूरे जोश के साथ में। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट यानी प्रकाश विद्युत धारा क्या है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है, प्रकाश विद्युत धारा या प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है। जब किसी मेटल पे, जब किसी धातु की सतह पे अगर प्रकाश आपतित होता है और आने वाले प्रकाश की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी दहली आवृत्ति, मैंने दोनों को बराबर लिख दिया, सॉरी मैंने दोनों को बराबर लिख दिया। अगर आने वाले प्रकाश की आवृत्ति दहली आवृत्ति न्यू ग्रेटर देन आपका न्यू नोट है, आने वाली प्रकाश की आवृत्ति दहली आवृत्ति से ज्यादा है, अगर ऐसा होगा तो कतई नहीं होगा, ये ज्यादा होना चाहिए। अगर ये ज्यादा है और वो प्रकाश सतह पे आता है तो फोटोन के पास एनर्जी होती है। ये फोटोन जैसे ही आता है इलेक्ट्रॉन को बोलता है हाँ जी क्या है, लो भैया एनर्जी, इलेक्ट्रॉन एनर्जी लेता है और पूरी एनर्जी ले लेता, पूरा चूस लेता उसको। ये नहीं भाई साहब फोटोन आया, ये फोटोन भैया आधी एनर्जी तू ले ले, आधी तू ले ले, नहीं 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 नहीं, कतई नहीं होता ये, ये प्रॉपर्टी है, आगे बताऊँगा। एक फोटोन अपनी पूरी एनर्जी एक इलेक्ट्रॉन को दे देता है और जैसे ही इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा मिलती है और वो वहाँ से क्या करता है, नौ दो ग्यारह हो जाता है, वहाँ से भाग जाता है। और जब ये इलेक्ट्रॉन वहाँ पे भागते हैं तो आपको पता है इलेक्ट्रॉन के मोशन से सर्किट में क्या फ्लो होता है, करंट फ्लो होता है, यानी परिपथ में धारा प्रवाहित होती है, ये करंट फ्लो हो गया। तो इस पूरे फिनोमेनन को, इस पूरी घटना को क्या नाम दिया गया है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, प्रकाश विद्युत प्रभाव। और ये जो करंट फ्लो किया इसको हमने फोटो इलेक्ट्रिक करंट का नाम दे दिया है। अब मैं इसके अलग-अलग टुकड़ों में एक्सप्लेनेशन दूँगा, पार्ट में एक्सप्लेनेशन दूँगा, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज जो एग्जाम के लिए सवाल बनता है, नोट करो इस बात को अपने दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े में।
मुझे लगता है कि ऐसा सवाल एग्जाम में बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से डिलीवर किया जा सकता है। यह है effect, photo electric effect energy conservation के प्रिंसिपल पे बेस्ट है। जो फोटोन के रूप में एनर्जी आई वो इलेक्ट्रॉन को दी और वहां से सर्किट में करंट फ्लो हो गया। एनर्जी कंजर्वेशन का प्रिंसिपल अप्लाई होता है। एग्री करना इस बात को सभी बच्चे। और अभी का अभी याद करो कि फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट किसके कंजर्वेशन पे बेस्ट है? एनर्जी के कंजर्वेशन पे बेस्ट है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के आधार पे बेसिस पे वर्क करता है, ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पे काम करता है। क्लियर है बेटा? नमस्ते, जय हिंद, वेलकम, गुड मॉर्निंग बेटा। पूरे जोश के साथ लाइक बटन पे थोड़ी सी कंजूसी मुझे नजर आई है, दे मारो फटाफट से कॉन्सेप्ट वाला हथौड़ा लाइक बटन पे लगा दो प्रेजेंट और हो जाओ इंक्लूड हमारे क्लास में जोश के साथ में। तो पहला बेसिक कॉन्सेप्ट और ये आपका सवाल जो एग्जाम में बनाया जा सकता है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। ठीक है, चलो अब बात करते हैं वन बाय वन। अब आएगा मजा, अब हमारी एंट्री हो चुकी है मैदान में। वर्क फंक्शन यानी कार्यफलन ऊर्जा या दहली ऊर्जा क्या है, इसको समझे। मेरी बात को ध्यान समझना बेटा, खेल समझने का है, सच्ची बता रहा हूं, खेल समझने का है। दिल में उतार लिया, दिमाग में उतार लिया, कतई कोई थ्योरी का सवाल गलत नहीं होगा, नहीं तो कतई समझ भी नहीं आएगा। आप मुझे एक बात बताना, पहली बात तो इसका जो सिंबल होता है वो होता है बेटा डब्लू नोट, या कुछ बुक्स में आपको फाई नोट भी मिल जाएगा। तो पहले तो इसको पहचान लो कि इसका सिंबल क्या होता है। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, क्लास का क्लास में याद तक करवाऊंगा, क्लियर करना तो बाद की बात है, पहले याद करवा दूंगा तुम्हारे को, अपने आप क्लियर हो जाएगा। डब्लू नोट और फाई नोट थ्रेशोल्ड आपका एनर्जी है, जिसको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का कॉन्सेप्ट इससे लिंक करूंगा। वर्क फंक्शन है, दहली ऊर्जा है, या कह सकते हैं कार्यफलन ऊर्जा है। ये कौन सी ऊर्जा है? सबसे पहला सवाल, ये कौन सी ऊर्जा है? ये वो ऊर्जा है, ये वो ऊर्जा है जो बेचारे को बांध के रखती है। कौन? इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के साथ में। इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अट्रैक्शन से भाग नहीं सकता, तो उसको वहां से बाहर निकालने के लिए जो ऊर्जा दी जाएगी। इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस में चक्कर लगा रहा है, ये न्यूक्लियस है बेटा, है ना, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और ये यहां पे इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं। इस इलेक्ट्रॉन को यहां से बाहर निकालना है, और इसको इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जो बाहर से ऊर्जा दी जाएगी, ये जो ऊर्जा दी जाएगी इसको, वही ऊर्जा है वर्क फंक्शन, कार्यफलन ऊर्जा। ये अलग-अलग मेटल के लिए अलग-अलग होती है।
क्योंकि नाभिक के साथ अट्रैक्शन इसका अलग-अलग होता है। तो किसी को कम ऊर्जा में बाहर निकालेंगे, जैसे सीजियम 2.14 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, जो बाहर अपन रोड पे जो लाइट लगाते हैं ना, उसमें सीजियम की प्लेटें लगी होती है ज्यादातर, क्योंकि जैसे ही प्रकाश गिरेगा तुरंत इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, और जैसे ही इलेक्ट्रॉन निकलेगा सर्किट में धारा बनेगी। तो हम तो यही चाहते हैं कि कम से कम ऊर्जा ले और जल्दी से वहां से निकल जाए। सीजियम का कम है, प्लेटिनम का 5.65 है, अरे प्लेटिनम का बहुत ज्यादा है, 5.65 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इतनी ऊर्जा दो तब तो भाई साहब बाहर निकलेंगे यहां से। तो सवाल क्या है, इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के अट्रैक्शन से मुक्त करने के लिए, फ्री करने के लिए बाहर से दी गई ऊर्जा वर्क फंक्शन कहलाती है, कार्य फलन ऊर्जा कहलाती है। डेफिनेशन का रट्टा मारने का कोई जरूरत नहीं है, मैं मुद्दे वाली बात करूंगा, बस वो आपके दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े में पहुंच जाए। सबको, सबको पता है ई बराबर एच न्यू होता है, सबको पता है, मेरे आपको भी पता है भाई ई बराबर एच न्यू होता है। तो वर्क फंक्शन में क्या नया है, क्या अलग है? डब्ल्यू नोट बराबर H nu naught, W naught बराबर H nu naught, W naught threshold, sorry आपका वर्क फंक्शन है, और न्यू नोट क्या है बेटा? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी दहली आवृत्ति। लिख लेना बेटा अपने नोट्स में, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी यानी दहली आवृत्ति। अगर ये ऊर्जा उसको मिलेगी तब जाके वो बाहर निकलेगा। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, बहुत तगड़ा वाला, मुझे जवाब देना। क्वेश्चन है बेटा आपका एग्जाम का, किसी धातु की सतह पे जो प्रकाश आपतित होता है उसके पास जो ऊर्जा है वो 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। उस धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए वर्क फंक्शन एनर्जी आपका चाहिए 4.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो बताओ उस सतह से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? बच्चा समझ गया होगा इस सवाल को। बेटा लपेट दे, बेटा इस सवाल को लपेट दे। अगर तू मेरी भावनाओं को समझ रहा है, मेरा इशारा समझ रहा है, तो इस सवाल को लपेट दे। धातु की सतह पे जो प्रकाश आ रहा था उसकी एनर्जी 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, वर्क फंक्शन आपका 4.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। तो बताओ ये जो इलेक्ट्रॉन यहां से निकलेगा उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी? मेरा इशारा समझ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूं, जल्दी बताओ। 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, शाबाश, वेरी गुड, बहुत अच्छे। और जीरो, बहुत अच्छे। सोच के देख मेरे भाई, दिमाग का यूज कर। दिमाग कम नहीं है बेटा, जिस बच्चे के 25 में से 25 आ रहे हैं उसके ज्यादा नहीं है दिमाग, बड़ा नहीं है, तेरे कम नहीं है, तू सोच नहीं पा रहा है। मैंने क्या बोला यार, उस इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए ऊर्जा है वर्क फंक्शन।
आप जो एनर्जी लेके आ रहे हो देने के लिए, वो ऊर्जा तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट है यार, और बाहर निकालने के लिए ऊर्जा 4.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट चाहिए। तो आपको लगता है कि क्या वो इलेक्ट्रॉन वहाँ से बाहर निकलेगा? नहीं निकल सकता। तो जब बाहर ही नहीं निकलेगा तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी उसकी? ज़ीरो। गतिज ऊर्जा आएगी ही नहीं। ऐसे सवाल एग्ज़ाम में पूछे जाएँगे। और इसीलिए मैंने क्या कहा बेटा, थ्योरी पे फोकस करो, थ्योरी क्लियर होगी, सवाल को लपेट देंगे, चुटकियों में लपेट देंगे। दूसरा सवाल बनाता हूं यहीं से, मैं ब्लैक स्क्रीन लेके आऊँगा और दूसरा सवाल बनाता हूं, नहीं इधर ही बना लेते हैं, इधर बना लेते हैं। जो सवाल पूछे गए एग्जाम में उन सवालों की बात कर रहा हूं। दूसरा सवाल इधर बना लेता हूं मैं, समझिए। यस, ये धातु की सतह है बेटा, ये क्वेश्चन है आपका, और इस पे जो लाइट आ रही है उसकी एनर्जी है बेटा पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और जो वर्क फंक्शन है इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए जो कार्यफलन ऊर्जा है वो भी पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। तो अब बताओ काइनेटिक एनर्जी, अब बताओ काइनेटिक एनर्जी, जल्दी बताओ, अब बताओ काइनेटिक एनर्जी फटाफट। ऐसा ही सवाल बनेगा, थ्योरी में बनेगा। किसी सरफेस पे इंसिडेंट लाइट की एनर्जी पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, उस सरफेस के लिए वर्क फंक्शन पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, तो बताओ इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी क्या होगी। अरे स्पेम होना चाहिए कमेंट, स्पेम, अगर फील कर रहे हो मेरी बात को तो ऐसे ही सवाल बनेगा डायरेक्ट। जीरो। क्यों? ये बेचारा इलेक्ट्रॉन आया, उसके पास पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और वर्क फंक्शन पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। अब क्या हुआ, बेचारा इलेक्ट्रॉन को बोला, बोला हाँ, बोला कितनी ऊर्जा है रे, बोला पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। बोला निकलने के लिए कितनी चाहिए, बोला पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ले, बोला ले पाँच, पाँच दिया और बेचारा इलेक्ट्रॉन है ना वहाँ से निकला और उधर आके साइड में होके बैठ गया, बाहर आके बैठ गया। अब वो भाग नहीं सकता, क्यों? क्योंकि जितनी ऊर्जा मिली वो तो खर्च हो गई वर्क फंक्शन के रूप में, भागने के लिए काइनेटिक एनर्जी नहीं है। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी बेटा? काइनेटिक एनर्जी हो गई जीरो। काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई? जीरो। ये दूसरा सवाल। अब बनाऊँगा तीसरा सवाल इधर, और अब मेरा पर्पज खत्म, तीनों सवालों से कोई सवाल बाहर नहीं आएगा इस पॉइंट से। और वो तीसरा सवाल क्या है देखना जरा बेटा। क्वेश्चन है, धातु की सरफेस पे लाइट आ रही है बेटा और उसकी एनर्जी है आपका सात इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और जो इलेक्ट्रॉन है उनके लिए वर्क फंक्शन है आपका तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो बताओ अब इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी। अब समझ गए होंगे तीनों सवालों से कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। जल्दी से बेटा, शाबाश।
शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। जय हिंद बेटा, जय Hind। Thank you thank you thank you love you बेटा आपके सपोर्ट के लिए, दिल की गहराइयों से और आपके प्यार और सपोर्ट से। मैंने बताया कि जिस प्रॉब्लम से मैं पिछले तीन चार महीने से सच्ची बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा परेशान था, उसमें धीरे धीरे रिकवरी हो रही है और बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है। ये आपका प्यार और दुआएं और आपका सपोर्ट है तो इस तरीके से हमें मोटिवेट, हम पीछे नहीं हटे लेकिन लगातार आपके साथ खड़े थे और वही जज्बा हमें बराबर आपको यहाँ पे खड़ा रखता है। देखिए बेटा जल्दी से आंसर बताओ, काइनेटिक एनर्जी चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, चलो देख लेते हैं बेटा। अब जो काइनेटिक एनर्जी आएगी वो काइनेटिक एनर्जी आएगी बेटा, आया कितना सात, खर्च कितना कर दिया तीन, सात माइनस तीन यानी चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा लेके वो वहां से भाग जाएगा, चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा लेके भाग जाएगा। वर्क फंक्शन का कॉन्सेप्ट क्लियर है क्या? वर्क फंक्शन का कॉन्सेप्ट क्लियर है? आगे ऑप्शन है नहीं है, तो फिर मैं यहां पे एक सवाल लिखना चाहूंगा, कहां लिखूं? यहां लिख देता हूं। मेरे सोल्जर जल्दी से यूनिट बता दो इसका, जल्दी से यूनिट बता दे। यूनिट बता दिया तो डायमेंशन मुझे पूछने का जरूरत नहीं है बेटा, जल्दी से यूनिट बता दे इसका। ई बराबर एच न्यू होता है, जल्दी से यूनिट बना दे। मैं कंफ्यूज करने का पूरा प्रयास कर रहा हूं तेरे को, लेकिन तेरा कॉन्फिडेंस क्या है जरा कमेंट में लपेट दे फटाफट से। जल्दी से बता इसका यूनिट क्या होगा मेरे शेर, जल्दी से बता यूनिट क्या होगा। Joule, joule, electron volt, joule. Yes बेटा देखो जो वैल्यू दी जा रही है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में हो सकती है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी ऊर्जा का ही मात्रक है और जूल भी ऊर्जा का ही मात्रक है। मैं कहना क्या चाहता हूं, मैं कहना ये चाहता हूं कि बेटा वर्क फंक्शन एक एनर्जी है, एक ऊर्जा है, कार्य फलन ऊर्जा, ये कहना चाहता हूं। तो इसका यूनिट क्या है बेटा? जूल है, ये बात याद रखना बस। अब आ जाओ साहब नंबर टू, दूसरा पॉइंट आपका पूरा का पूरा जहर दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े में उतार देंगे। थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी, इसको ऐसे लिखते हैं बेटा न्यू नॉट, है ना। चलो मेरी तरफ बढ़े थोड़ा सा, मेरी तरफ फोकस करें। मैंने क्या कहा है, एक शर्त है, एक कंडीशन है कि किसी धातु की सतह पे अगर लाइट आएगा तो वहां से इलेक्ट्रॉन इमिट करेंगे, इलेक्ट्रॉन निकल निकल के भागेंगे, लेकिन एक शर्त फॉलो करनी पड़ेगी। क्या? कि जो लाइट आता है, जो इंसिडेंट लाइट है, उसकी फ्रीक्वेंसी, उसकी फ्रीक्वेंसी अगर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, उसकी आवृत्ति अगर दहली आवृत्ति है तो ही, अगर आने वाले प्रकाश की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है या उससे ज्यादा है तो ही इलेक्ट्रॉन का इमिशंस हो पाएगा। अदरवाइज कभी भी किसी भी हाल में, ये कंडीशन में डाल देता हूं, कभी भी किसी भी हाल में आने वाली फ्रीक्वेंसी अगर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से उसके बराबर या उससे ज़्यादा है तो ही इलेक्ट्रॉन का इमिशंस हो पाएगा, अदरवाइज कभी इलेक्ट्रॉन धातु की सतह से नहीं निकलेंगे।
बेटा दिल दिमाग में इस बात को पहले बसाओ, बाकी तो मैं लपेट दूंगा, बाकी मेरे पे छोड़ दो, मैं क्लियर करूंगा। इतना मुझे बताओ, ये बात समझ में आई क्या? जो भी प्रकाश आता है वहां उस सरफेस से इलेक्ट्रॉन का जब भी इमिशंस होगा, उत्सर्जन होगा, अगर आने वाले प्रकाश की आवृत्ति या तो दहली आवृत्ति के बराबर हो या दहली आवृत्ति से ज्यादा हो, अगर कम हुआ तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होगा। ये, ये रोल है, ये रुतबा है दहली आवृत्ति का, ये रुतबा है दहली आवृत्ति का। समझिए आप इस बात को, समझ रहे हैं आप इस कॉन्सेप्ट को डील कर रहे हैं। न्यू आने वाले प्रकाश की आवृत्ति थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से बराबर या उससे बड़ा होगा तो इलेक्ट्रॉन का इमिशंस होगा। एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं। ये जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ है आपका, फ्रीक्वेंसी आ रहा है, ये डिपेंड नहीं करता है इंटेंसिटी पे, तीव्रता पे, does not depends on intensity of light. मैं यहाँ पे एक और नोट डाल देता हूँ बेटा, एक और नोट डाल देता हूँ बेटा, not depends on, not depends on intensity of light, intensity of light. अगर आप लिखना चाहो तो लिख लेना कोष्टक में, अदरवाइज आप कैपिटल I से रिप्रेजेंट कर देना। मैं इसका एग्जाम्पल आपको देता हूं, स्टार लगा लेना। एग्जाम्पल आपको देता हूं मैं, मेरी बात को ध्यान से सुनना। सुबह सात बजे, सुबह सात बजे हमारी ये सोलर प्लेट है, ये सोलर प्लेट है। सुबह सात बजे गर्मियों के दिनों में सुबह सात बजे ज्यादा धूप नहीं होती है, ज्यादा धूप नहीं होती है, करंट कम बनता है। दोपहर में बारह एक बजे धूप ज्यादा होती है, इंटेंसिटी ज्यादा होती है। अब मेरे बहुत सारे लाल पीले नीले ऐसे भी होंगे जिनको इंटेंसिटी का मतलब समझ नहीं आ रहा, तीव्रता का मतलब क्या है, ध्यान देना बेटा। पर सेकंड, पर सेकंड आने वाले फोटोन, आने वाले फोटोन, पर सेकंड आने वाले photon, number of photon per second. किसी धातु की सतह पे जितने ज्यादा फोटोन आएंगे, जितने ज्यादा फोटोन आएंगे उसकी इंटेंसिटी उतनी ज्यादा है। और आपको ये पता है बात है, जितने ज्यादा फोटोन आएंगे उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन से मिलेंगे और उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन इमिट होंगे। और आपको यह भी पता है कि जितनी ज्यादा इंटेंसिटी होगी उतना ही ज्यादा करंट होगा। क्यों? क्योंकि I direct proportionally small I होता है। ये बात आपको राइट और रॉन्ग स्टेटमेंट में मिलेगी। तीव्रता मतलब प्रति सेकंड आने वाले फोटोन, अगर फोटोन ज्यादा आएंगे तो इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे और इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे तो करंट ज्यादा होगा। लेकिन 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 थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जो दहली आवृत्ति है वो इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं करती। सुबह सात बजे इंटेंसिटी कम है, करंट कम बन रहा है। दोपहर में बारह एक बजे इंटेंसिटी फुल है, मैक्सिमम करंट बन रहा है। शाम को इंटेंसिटी कम होगी, करंट कम बन रहा है। इंटेंसिटी पे डिपेंड कर रहा है करंट, फ्रीक्वेंसी पे नहीं। अगर आने वाले प्रकाश की आवृत्ति दहली आवृत्ति से कम है तो तुम मर्जी आए जो इंटेंसिटी बढ़ा लो, इमिशंस नहीं होगा। नोट करना ये बात। अगर आने वाले लाइट की frequency nu less than nu naught है, अगर ऐसा हुआ आने वाले लाइट की frequency nu less than nu naught हुआ, तो जो मर्जी आए, जो चाहे जितना, ऐसे कर सकते हैं, चाहे जितना, तो, तो आई कितना भी बढ़ा दें, इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन नहीं होगा। बेटा नोट करना, emissions of electron not possible if if frequency of incident light less than threshold frequency. अगर इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से लेस देन है, देन चाहे इंटेंसिटी को कितना भी बढ़ा लेना, पचास गुणा, सौ गुणा, हजार गुणा, इलेक्ट्रॉन का इमिशंस होने के लिए जरूरी है कि इंसिडेंट लाइट या तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर हो या उससे ज्यादा हो। कम है तो इंटेंसिटी कितना ही बढ़ा दो, क्योंकि ये डिपेंड ही नहीं करता इस पे, ये इस पे डिपेंड ही नहीं करता भाई मेरे, निर्भर ही नहीं करता। तो ये दो तीन सवाल, पहला सवाल, दूसरा सवाल आपका, और ये तीसरा सवाल यहां से, ये सवाल आपको मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूं। ये सवाल अपन आगे बात करेंगे, थोड़ी सी आगे बात करेंगे। यहाँ तक क्लियर है बेटा? एक बार याद हो रहा है कि नहीं हो रहा, जल्दी बताइए बेटा। दो ही लोग, प्रशांत पांडे कह रहा है इस फैमिली में दो ही लोग रहते हैं। कौन सी वाली फैमिली है? ये वाली। इस फैमिली में बहुत सारे लोग रहते हैं, अभी बताऊंगा मैं आपको वन बाय वन। आप मेरे साथ बने रहिए, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करवा दूंगा। लाइक में कंजूसी चल रही है क्या? अरे लाइक करना भूल जाते मेरे सोल्जर। सबसे पहला काम खुद मोटिवेट और टीचर को मोटिवेट रखना आपके हाथ में है। टीचर मोटिवेट होता है आपके रेस्पॉन्स से, और उसमें कमी कभी मत किया करो। आप बेस्ट से बेस्ट कंटेंट अगर आपको डिलीवर हो रहा है तो आप उसमें कभी भी कंजूसी मत किया करो। नोट पॉइंट है जो मैं इधर आपको लिखवा चुका हूं। बस एक चीज बोलूंगा बेटा, न्यू नोट बराबर सी बटा लैम्डा नोट, न्यू नोट बराबर सी बटा, अरे भाई सबको पता है न्यू बराबर सी अपॉन लैम्डा, सबको पता है ये बात, तो नया थोड़ी ना कुछ, अरे कुछ नया है क्या? नहीं है। तो न्यू बराबर C upon lambda, nu naught बराबर C upon lambda naught. Sir ये क्या है? ये तो आपका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, ये है थ्रेशोल्ड वेवलेंथ। पता है इसे क्या बोलते हैं? दहली तरंग दैर्ध्य, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, दहली तरंग दैर्ध्य। ये लैम्डा नोट, ये सी क्या है? वेलोसिटी ऑफ लाइट, प्रकाश का वेग, three into ten to the power eight metre per second. Nu naught आपको ऑलरेडी मैं बता ही चुका हूं, आपको एक रिलेशन है जो मैंने नोट में डाला है और आपको अपने शॉर्ट में अपने नोट्स में लिख लेना है, शॉर्ट में अपने नोट्स में लिख लेना है बेटा, शाबाश। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं मेन मुद्दे पे, थ्रेशोल्ड वेवलेंथ जो मैं अभी अभी आपको बता चुका हूं। अब आएगा मजा, अब घुलेगा जहर। अरे वो सवाल जिसमें 18-20% पोल आया था एक बार, अब लेके आता हूं आपके सामने और आज के बाद में उसका जहर खत्म। देखना बेटा मैंने क्या बोला, न्यू नोट बराबर सी अपॉन लैम्डा नोट। मेरी बात को गौर से देखना, ये सवाल आपका अगर आने वाले लाइट की frequency greater than equal to nu naught, yes और नो? आने वाली प्रकाश की आवृत्ति या तो दहली आवृत्ति के बराबर हो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के, या उससे ज्यादा हो, तो इलेक्ट्रॉन का इमिशन होगा। अब आएगा मजा, अब बनेगा जहर, अब फोकस करना है क्या बेटा, न्यू नोट बराबर सी अपॉन लैम्डा नोट। अब मैं एक रिलेशन लिख रहा हूं बेटा लैम्डा और लैम्डा नोट का। अब मुझे बताओ अगर आने वाले प्रकाश की वेवलेंथ, इसको देख के बताना, इसको देख के <laughs> अब बेटा आएगा मजा। और यही वो मेकअप था, यही वो मेकअप था, सवाल बना के पूछूंगा अभी मैं, यही वो मेकअप था, जल्दी बताओ। सर जी उल्टा कर दो इस बार। <laughs> या तो लेमडा के बराबर हो या lambda naught, lambda naught, lambda से लेमडा नोट बड़ा हो। अगर आने वाले प्रकाश की वेवलेंथ लेमडा ये आने वाले की है, ये तो थ्रेशोल्ड है, ये तो थ्रेशोल्ड है, दहली आवृत्ति है। आने वाले प्रकाश की तरंगदैर्ध्य या तो उसके बराबर हो या उससे कम हो, और ये क्या हो, या तो उसके बराबर हो आने वाली लाइट की फ्रीक्वेंसी या उससे ज्यादा हो, क्योंकि दोनों एक दूसरे के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। दोनों एक दूसरे के क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ये है वो जहर। सर जी जहर समझ नहीं आया, सवाल के साथ में आएगा, सवाल के साथ में आएगा। सवाल देखो, अगर आने वाले लाइट की फ्रीक्वेंसी, सॉरी, आने वाली लाइट की वेवलेंथ 3000 एंगस्ट्रॉम है और ये मैं लिख रहा हूं लेमडा 3000 एंगस्ट्रॉम है और थ्रेशोल्ड वेवलेंथ आपका 4000 एंगस्ट्रॉम है। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ 4000 एंगस्ट्रॉम है, तो क्या धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा, यस और नो? धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा, यस और नो?
ये क्वेश्चन बना था और बच्चों ने सबने गलत कर दिया था, वो उल्टा नहीं कर रहे थे इधर। आने वाले की तीन हजार, थ्री सोल्ड चार हजार। अब देख लो तुम, यस और नो होगा। अरे जल्दी से कमेंट कर भाई, पूरा तो उतार दिया तेरे दिल दिमाग में, पर क्या सोच रहा है, लपेट देना उधर यार। ये लेमडा आने वाले का है, ये थ्रेशोल्ड उससे ज्यादा है, तो जरूर सरफेस से इलेक्ट्रॉन का इमिशंस होगा। यस, हंड्रेड परसेंट राइट ऑप्शन आपका यस, एग्री। अरे यही वो सवाल था प्रैक्टिस क्लास में, मॉर्निंग वाली में, सुबह आठ बजे वाली में। तो अब बताओ क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा, जल्दी बताओ मेरे से, रोज जल्दी से बताओ फटाफट, जल्दी से। फुल एंजॉय कर रहे हैं मस्ती के साथ में। <laughs> चलो बेटा ओके, आगे बढ़े, चलो ओके ओके, चलो शाबाश। ये सवाल आपका याद रखना, बहुत बढ़िया जबरदस्त रिस्पॉन्स आपका कमेंट बॉक्स में बैक टू बैक फायर कर रहे हैं बच्चे, क्या बात है, हैं? प्लेलिस्ट बना दीजिए बेटा, प्लेलिस्ट अपडेट कर दी है हमने आपकी, प्लेलिस्ट अपडेट कर दी है, कोई बात नहीं है। और ये नो नोट पॉइंट है, मैंने ऑलरेडी उधर लिख दिया बेटा, lambda less than equal to lambda naught, ये नोट मैं ऑलरेडी आपको लिखवा चुका हूँ पीछे यहाँ पे, तो ये आप यहाँ पे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूँगा, ठीक है, यस सर। <laughs> देखो आगे आ जाओ, अब आ जाओ, क्या बात है, आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण, अब आएगा मजा, अब आएगा मजा। एक बार नई दुनिया में लेके जाऊँगा, फिर वापस लेके आऊँगा मैं तुम्हारे को। चलो हम आ चुके हैं चाँद पे, हैं <laughs> हम आ चुके हैं नई दुनिया में, और यहाँ पे एक जबरदस्त वाला हम हलवा बनाने वाले हैं। मेरी बात को जरा गौर से समझना। ये बेटा आपका सरफेस है, ये कोई धातु का सरफेस है, तो इस धातु की सतह पे जब भी कोई प्रकाश आके गिरता है, जब भी कोई प्रकाश आके गिरता है, जब भी कोई लाइट इमिट, इंसिडेंट होता है, तो वह अपने साथ क्या लेके आता है, एनर्जी। किसकी फॉर्म में? फोटोन की फॉर्म में, पैकेट्स के रूप में एनर्जी आती है, जिन्हें हम फोटोन कहते हैं, ठीक है, जिन्हें हम फोटोन कहते हैं। आगे बात करेंगे, थोड़ा सा थम जाओ, गैस मत बनाओ बिल्कुल भी, सब मैं क्लियर कराऊँगा। तो जो एनर्जी ये लेके आते हैं उस एनर्जी का फॉर्मूला होता है एच न्यू। ये एनर्जी दी जाती है इस सरफेस पे रहने वाले इलेक्ट्रॉनों को। किसको दी जाती है? इलेक्ट्रॉनों को। अब बेचारा इस एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन को दी है वो उसको दो रूपों में खर्च कर सकता है। पहला रूप कौन सा, कमेंट में बताओ। इलेक्ट्रॉन को जो ये ऊर्जा मिलेगी ई, उसको वह दो रूपों में खर्च कर सकता है। पहला बेचारा वर्क फंक्शन के रूप में इधर से निकलना चाहता है, और फिर जो बच गया फिर उसको क्या बना देगा, वो भूत बना देगा।
भाग जाएगा उधर से काइनेटिक एनर्जी के रूप में। तो जो ऊर्जा उसको फोटोन ने दी, उस ऊर्जा को उसने इन दो रूपों में खर्च कर लिया और इसका इक्वेशन बना दिया आइंस्टीन ने। और वो इक्वेशन था आइंस्टीन का क्या, कि दी गई ऊर्जा फोटोन की दो रूपों में खर्च होती है, डब्ल्यू नॉट प्लस का एच न्यू। क्यों लिख दिया मैंने डायरेक्ट, एक स्टेप आगे लिखेंगे ना, एक स्टेप आगे लिखेंगे भैया। चलो जी ओके, तो W naught plus kinetic energy, okay. W E naught क्या है बेटा, ई बराबर क्या है, एच न्यू। डब्ल्यू नॉट क्या है, एच न्यू नॉट, और काइनेटिक एनर्जी क्या है, एक बटा दो एम वी स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा, इसमें आप इसको इधर ले आओ, H nu minus H nu naught बराबर एक बटा दो एम वी स्क्वायर। इसमें से एच कॉमन ले लीजिए, न्यू माइनस न्यू नोट हो जाएगा। और एक फॉर्मूला और मेरे शेर साइड में लिख लें, निरोधी विभव। सर अभी आपने हमें वो बताया ही नहीं है, आगे बताऊंगा, बस थोड़ा सा इशारा समझ ले बेटा। अधिकतम गतिज ऊर्जा का मापक होता है, न्यूमेरिकल करवाया था, काइनेटिक एनर्जी का जो मैक्सिमम वैल्यू है वो कट ऑफ पोटेंशियल के रूप में मेजरमेंट होता है। एक बटा दो एम वी स्क्वायर को ई वी नोट रख सकते हैं, ई वी नोट। तो चलो ई का भाग लगा लो, we note, ये आपका बेटा कट ऑफ पोटेंशियल है, जिसे अपन बोलेंगे कट ऑफ पोटेंशियल को हिंदी में क्या बोलेंगे, हम्म हम्म कट ऑफ पोटेंशियल क्या बोलते हैं भाई इसको, अंतक विभव, निरोधी विभव, अंतक विभव या निरोधी विभव, दिमाग से निकल गया इसलिए। तो वी नोट बराबर बेटा ई का भाग लगाओ, एच बटा ई और न्यू माइनस का न्यू नोट। ये है हमारा किसका इक्वेशन, आइंस्टाइन का इक्वेशन। इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लेना, क्योंकि ये नई दुनिया वाली स्लाइड वापस से जादू होके छू हो जाती है, गुम हो जाती है, मतलब डिसअपियर हो जाएगी, ये इंक्लूड नहीं होती है स्लाइड, ये अपने आप मिट जाती है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना जो बच्चे नोट्स बना रहे हैं वो पहले बता देते हैं, फिर ये गायब हो जाती है, ठीक है। हाँ, अंतक विभव, निरोधी विभव, अब बच्चों ने लिखा है, मजा आ गया। चलो जी, हम्म, तो यहाँ पे देखो क्या बताया इसने, ये जो एनर्जी लेके आया, ये ऊर्जा लेके आया, इस ऊर्जा को उसने खर्च किया, ये ऊर्जा लेके आया, खर्च किया, काइनेटिक एनर्जी के रूप में बाहर निकल गया। यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी मिनिमम थी, क्यों निकल ही नहीं पाया बच्चा, क्या भाई? अरे एक कंडीशन है यहाँ पे, एक कंडीशन है, अगर ई बराबर है डब्ल्यू नोट के, जो ऊर्जा आई वो तो वर्क फंक्शन में खर्च हो गई, तो तुम खुद मुझे बताओ यार काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई फिर, जीरो। बेचारा निकल के बाहर आके बैठ गया, जेल से बाहर तो आ गया और बाहर आके चुपचाप बैठा है, क्या करे, भाग नहीं सकता, क्यों?
काइनेटिक एनर्जी नहीं है, गतिज ऊर्जा नहीं है, तो कैसे भाग जाएगा बताइए आप हमें। तो काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो। अगर ये ऊर्जा ज्यादा है, अगर आने वाली ऊर्जा ज्यादा है डब्ल्यू नोट से, तो भैया काइनेटिक एनर्जी आएगी, जो अंतर आएगा वो काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। ई माइनस का डब्ल्यू नोट बराबर काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि जनरल फॉर्मूला हमने आपको बता दिया है। वो फॉर्मूला क्या है बेटा? ई बराबर जो फोटोन की ऊर्जा आती है वो ऊर्जा ई, एक तो वर्क फंक्शन और एक काइनेटिक एनर्जी के रूप में खर्च करते हैं। बस बच्चा ये याद कर लेना, बस फिर लपेट देंगे, फिर फोड़ेंगे चुन चुन के, दौड़ा दौड़ा के फोड़ेंगे। टेंशन काहे ले रहे, दौड़ा दौड़ा के फोड़ेंगे फिर। बताओ क्लियर हो रहा बेटा यहां तक सभी को? क्लियर है बेटा? क्लियर है बेटा? क्लियर है सभी को? <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं अगली स्लाइड में। ये बेटा मेन मुद्दा यही है, और बाकी तो क्या ही बताएं आपको। ये फॉर्मेट जो मैंने लिखा है वो फॉर्मेट आप इधर लिख सकते हैं बेटा। फोटोन की ऊर्जा ई, एक बार फिर से लिख देता हूँ, work function kinetic energy, E का value H nu, work function का H nu naught, kinetic energy एक बटा दो एम वी स्क्वायर, इसको पहले लिख दो, एक बटा दो एम वी स्क्वायर इधर हो जाएगा और इसको इधर लेके जाएंगे तो माइनस का एच न्यू माइनस का एच न्यू नोट, एक बटा दो M V square, H common लेंगे, न्यू माइनस न्यू नोट। बेटा मैं साइड में लिख देता हूँ, निरोधी विभव अधिकतम गतिज ऊर्जा का मापक होता है कट ऑफ पोटेंशियल, बताऊंगा डेफिनेशन दूंगा अभी, रुकिए। ई वी नोट बराबर H nu minus nu naught, अगर आपको वी नोट निकालना है तो ई का भाग लगा दो H upon E nu minus nu naught. ये है आपका आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण। दो बार पूरा का पूरा बता दिया है, बहुत इजी स्टेप है, तो मैंने पूरा आपको क्लियर करवा दिया है, याद करवा दिया है। क्लियर बेटा? चलो जी, अब देखिए बेटा इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी। वैसे मैं इन दोनों को लपेट चुका हूं, वैसे मैं इन दोनों कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से लपेट चुका हूं, बहुत अच्छे से फोड़ चुका हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि अभी आपकी जो अगली क्लास है उसमें ज़्यादा टाइम नहीं बच रहा है, तो फिर अपन इसको कल लपेटें बहुत अच्छे से और आराम से, स्लोली स्लोली, ताकि आपको याद भी हो और कॉन्फिडेंस भी आए। तो एक बार फिर से जिन बच्चों ने लाइक करना भूल गए लाइक करें, नए वाले बच्चे सब्सक्राइब करें, और कल फिर आएंगे। कल और परसों में ये चैप्टर फिनिश, सिलेबस कंप्लीट, उसके बाद में जो धमाका होने वाला है, जो तांडव होने वाला है, उसका इंतजार करें। बहुत जल्दी आपको अपडेट मिलेगा। प्यार और सपोर्ट के लिए सभी बच्चों का thank you so much, love you all. मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, मुकेश सर की क्लास आएगी, बैक टू बैक जहर क्लास आपकी। तब तक के लिए सभी को जय हिंद बेटा, बाय बाय, वंदे मातरम। ठीक है बेटा, ओके बेटा, बाय, जय हिंद बेटा, नमस्ते।